तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं एंससी की कारिकरूम की जहां पर प्रधार्मंथी नरेंडर मोदी पहुंच रहे है और ये तस्वीरे करी अप्पा परेड ग्राउंद दिली से आप देख सकते हैं सीक्ति करी आपको रहे हैं पारेड की प्रधार मंत्री नरेंडर मोदी और विरिटिंग डर्ुटरीट सरेमनी भी होने वाली है कल, इसे पहले करेबका परेड कहुंच रहे हैं करेबका जोकी आपको बता दें कि उंकी याद में ये करेपा परेड ग्राउंड बना गया है और NCC का घुरसवार दस्ता ये देखिए इनके हातों में ये जंडा और परेड की सलामी लेते हुए नरेंडर मोदी यहां पर पहुंची है ये जो ग्राउंड है खचाखच भरा हुआ है और आप देखिए ये जो खास मकसद है इसक एक नहीं अनेक मकसद है इसके पीछे और इसी को बताने की कोशिश पीम मोदी करियपा परेड ग्राउंड पर करते हुए सलामी लेते हुए और ये आप देखिए ये जो दस्ता है यहां पर सलामी ले रहे हैं और ये खास कारिक्रम NCC का हो रहा है जिसमें पीम नरेंडर से कई मौकी आते हैं जब वो जवानों का होसला बढ़ाते रहते हैं उनके कारिक्रम वेशर करते हैं दो तस्मीरों के माधियम से हम आपको दिखा रहे हैं देखिए ये परेज हो रही है और उनके साथ सेनाओं के प्रमुख भी मौजूद है नरेंडर मोदी के साथ और ये अधामी थी उसका संदेश भी दे रहे हैं आप नरेंडर मोदी के पीछे राजनाथ सिंग को भी देख सकते हैं जो की रक्षा मंत्री हैं वो भी यहां पर पहुँचे हैं और देश की हिफाज़त की जबात आती है जवानों के होसले की बढ़ात आती है तो नरेंडर मोदी पहुंचते हैं और बड़े ही आप देखिए कि बारी की से कारेक्रम को देखते हुए और यहाँ पर यह परेड के साथ साफ सालाम मी रे रहें अरेंड मोडी और बैंड के साथ यह डस्ता आगे बरता हुआ करियपपा परेड क्राउंड दिल ली में यहाँ पर नरेंडर मोधी पहुंच रहे हैं उनके साथ रक्षा मंत्री राशनात सिंग भी मौजूद है